गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A3 phone को आप लोग कैसे restart कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A3 phone है और इस फ़ोन को जो है आपको restart करना है, लेकिन अगर आपका जब power button है गाइस इस पर लॉन्ग प्रेस करने से अगर restart का ऑप्शन नहीं आ रहा है या आपका जो power button है गाइस वो ख़राब हो चुका है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन को restart कर सकते हो, वो भी बिना power button को क्लिक किए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Restart करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का। तो इस एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको जो है जनरल में आना है। बहुत सारे ऑप्शन है, आपको जनरल में आना है। आने के बाद एक्सेसिबिलिटी मेनू का ऑप्शन मिलेगा, एक्सेसिबिलिटी मेनू पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक्सेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का एक ऑप्शन आएगा, तो इस ऑप्शन को आपको ऑन करना है। ऑन करने के लिए यहाँ पर जो स्विच है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अलाउ का ऑप्शन आएगा, अलाउ पे क्लिक करेंगे। ओके का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा और ऑन होती है आपके जो बैक बटन से नीचे उसके साइड में एक एक्स्ट्रा बटन ऐड हो जाएगा। तो इस एक्स्ट्रा बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पावर का ऑप्शन आएगा, पावर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं restart का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर से आप लोग अपने फ़ोन को restart कर सकते हो विदाउट power button. और ये जो एक्स्ट्रा बटन है सारे ही एप्लीकेशन में आपको जो है देखने को मिल जाएगा। आप लोग कहीं से भी जो है अपने फ़ोन को कुछ इस तरीके से restart कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A3 phone को आप लोग restart कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।